हलो फ्रेंट्स टेस्पुक सूपर कोचिंग के यूट्यूब चानल के ओपर आप सभी लोग का तहे दिल से स्वागत है और इस वीडियो के माधियम से मैं एक बहुत बड़ी और धमागेदार खबर आप सभी लोग के लिए लेका है हूँ सभी लोग तैयारी कर रहे थे कि BPSC TRE 3.0 का जो एक्जाम लीक हो गया था उसकी जो डेट आगई थी वो आपके आगई थी 10 से 12 जून लेकिन आप लोगों का एक्जाम 10 से 12 जून में नहीं होगा आपके सूतरों से पक्की खबर जो आउट हुई है वो यह हुई है कि आप लोग का एक्जाम 20 जून के बाद ही आयोजित किया जाएगा ये बात ध्यान में रखना आपके election के बाद 4 जून के बाद आप लोगों को पक्की date मिल जाएगी जिसमें आपके 1st to 5th का exam 6 to 8, 9 to 10 और 11 to 12 का exam जो है वो 20 जून के बाद आयोजित किया जाएगा लेकिन एक चीज याद रखना ठीके यह ऐसा क्यों किरा गया है क्योंकि 16 जून को UPSC का paper है जो की देश बर में आयोजित किया जाएगा तो UPSC के paper से free होने के बाद ही आपकी proper तयारी करकर BPSC TRE 3.0 opener exam को लिया जाएगा लेकिन guys head teacher की जो परिक्षा है वो 13 जून को ही होगी आयोजित यह बात दियान रखना जो head teacher की परिक्षा है वो 13 जून को ही होगी इसकी तिथी में कोई बदलाब नहीं है head master की परिक्षा 14 जून को हो मेरे दोस्तों 14 जून को करने का लक्ष जो है तो आपको basically 4 जून के बाद एक proper date मिल जाएगी कि कब-कब आपकी exams होंगे याद रखना head teacher के paper में कोई बदलाब नहीं है 13 जून को ही उसकी परिक्षा ली जाएगी very very important guys यह आज की cover ध्यान रखेगा और भी PSC ने कहा है कि TRE 3.0 का result 15 जुलाई तक घोशित कर दिया जाएगा और इसके साथ साथ जुलाई के अंदर TRE 4.0 की notification भी आएगी और calendar के अंदर कोई change नहीं किया जाएगे August में ही TRE 4.0 आपका आयोजित किया जाएगा तो TRE 4.0 के अंदर किसी भी प्रकार का change देखने को नहीं मिलेगा August में ही आपका paper होगा तो very very important अगर आपको एख़बर अच्छी लगी, valuable लगी तो आप फड़ावट से हमारी YouTube चानल को subscribe करके बला इकन को प्रेस करते रहे ताकि ऐसी सारी important खबरें आप सभी लोगों तक पहुंचते रहे तो 10 से 12 जून को होने वाला exam अब नहीं होगा वो 20 जून के बाद ही होगा और 4 जून के बाद उसकी एक proper date जो हो आएगी ये बात ध्यान लखिए क्योंकि 16 जून को पूरे के पूरे देश में UPSC का पेपर है तो एक बार UPSC का पेपर हो जाए उसके बाद आपका exam लिया जाएगा लेकिन head teacher का exam 13 जून को ही है इसके अंदर कोई बदलाव नहीं है और head master की परिक्षा भी 14 जून को ही कराने का लक्ष है तो इन dates के अंदर कोई परिवर्तन नहीं है लेकिन 4 जून के बाद ही आप लोगों को एक proper date PRT exams की 6 to 8 की और TGT PGT की देखने को मिलेगी तो ये ध्यान पकना 15 जूलाई को result आ जाएगा और इस साल के end में BPSC ने बोला है कि TRE 5.0 भी आपको देखने को मिलेगी उसकी notification तो जल्दी से फड़ावट से इस वीडियो को share कर दो जितने लोगों में कर सकते हो हमारे YouTube चानल को subscribe करके बिल आइकन को प्रेस कर लो तो डेट आप आगे हो गई है तैयारी कर लेते हैं जोरदार तरीके से 2.00 पे आप मेरे साथ लाइफ जूट सकते हो अपनी बहुत बढ़ीया तैयारी करने के लिए और साथ ही साथ दोस्तों आप सभी के सभी लोग मेरे साथ 6 पीम पे लाइफ जूट सकते हो टीजटी पीजटी चानल पर जहां पर हम लोग 9-10 और 11-12 की जोरदार तयारी करने वाले हैं किसी भी स्टूडेंट को अगर कोर्स चाहिए ठीक है डिसकाउंट आज भरपार चल रहा है और मैं आपको डिसकाउंटर प्राइस को दिलवाद में की टीयारी 4 पॉइंट होगा कोर्स अगर आप लोग को चाहिए या कोई भी कोर्स इस नंबर के उपर 7973-700-450 इस नंबर मैसिज कर सकते हो टेस्ट बुक की पूरी टीम आप सभी लोगों के साथ है आपके एक्जाम को क्वालिफाय कराने के लिए और याद रखना 10 से 12 को पेपर नहीं होगा 20 जून के बाद ही आपका एक्जाम लिया जाएगा धन्यवाद